जी हमें बात कर रहा हूँ नीट और जेई परीक्षा की जो सरकार कराने जा रही है सितंबर के पहले हफ़ते से मद्य तक यानि एक से छे सितंबर और फिर तेरा सितंबर को ये परीक्षा संपन्द होगी लेकिन इसको ले करके जबरदस्त विरोध हो रहा है छात्रों से ले कर में 25 लाख छात्रों का मूवमेंट और दिक्कत पैदा कर सकता है इसलिए ये परीक्षा टाल दी जानी चाहिए इसको भविश्य में कभी आगे कराया जाना चाहिए क्योंकि अभी परिस्तितियां अनकूल नहीं है लेकि सरकार का इस मामले में कहना है कि बहुत सारी चीज़ जब ओपन कर दी गई है तो ये जो चुकि देश की सबसे प्रतिस्टित परिक्षाओं में से एक है तो इसको टालना ठीक नहीं है और सुप्रीम कोर्ट के आदेश के आधार पर उसको मानक बनाते हुए ये परिक्षा कराने का फैसला लिया एक बड़ी घटना ये हुई कि जो बिहार से है उनके जो अध्यक्ष है उन्होंने भी ये कहा है मैं लोग जन्शक्ति पार्टी की बात कर रहा हूँ उनके अध्यक्ष ने चिराक पासवन ने ये कहा है कि परिक्षा फिलहाल टाली जानी चाहिए इसी पर बातचीत होगी और परिक्षा करा दे आपका हमार साथ है भार्दी इंता पार्टी के राश्ट्री परोक्ता गोपाल करश्ण अगरवाल साथी एनसुई के राश्ट्री अध्यच और कांग्रेस की तरफ से नीरच कुंदन जी वन इंडिया के फाउंडर स्वागत यादो जी आपका स्वागत है पूसा ऑनलाइन क्लासेस के फा बात पूरी हो जाए तब आप दूसरे की बात को काटेंगे तो जादा सही रहेगा लेकिन आप अपना पॉइंट दमदारी के साथ रखिए अगरवाल साहब जान जादा ज़रूरी है कि परिक्षा तीस लाग से जादा केसेज हो चुके हैं और आपको लग रहा है कि पच्छिस लाग छात्रों का मुवमिंट करा दें वो जादा सही है क्या करोना जैसी प्रासदी जो है वो कोई दो दिन पंदा दिन एक मैना ऐसा नहीं लग राव लंबी चलने वाली वो है और पच्छिस जो माज से लॉक डाउन किया था और अनलॉक की प्रक्रिया लग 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 छेत्र में सरकार ने शुरू की है